तो बड़ी कबर इस वक्त पीम मोदी ने पदभार ग्रहन कर लिया है जियां ये बड़ी कबर पीमों में उनकी मौजूद की काफी वक्त से बताई जा रही थी और अब जो बड़ी जानकारी आ रही है पदभार उन्होंने ग्रहन कर लिया है तो तीसरी बार पीम मोदी ने कार तरह दो पहला है जाने वाले जिनों में तकार का फोकर इस करफ रहेगा और पीम ने भी एक बयान जारी करके ट्वीक करके भी का अविताब जी अब चुकी अभार ग्रहन कर लिया है और अब यही से इस तीसरे टर्म की लिये आगे का विजन उसके लिए जिस रोड मैप की चर्चा उन्होंने पहले से सोच रखी थी कि क्या कुछ करना है, सौ दिनों का एजिंडा क्या है उस एजिंडे को कैसे कम्टीट करना है उसके बाद पांस साल का रोड मैप क्या होगा इन तमाम जो परचर्चा उनकी तरफ से बार बार की जाती रही है और ये जो तस्वीरा आपके ट्रीविय स्क्रीन पर 2014 में जब पहली बार मोधी 1.0 जब भार गरांट करते हुए उनसर आये 2019 ये दूसरा उनका टेन्योर दूसरा कारेकाल 2.0 के जरिया और उनकी तरफ से नमन किया गया और पदबार गरहन करते नसर आये और तीसरी बार 2024 में इस बार एक बार फिर से पदबार गरहन करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी और हमारे साथ दिली समवादाता अमितेश इस वक्त जोड़ चुक है अमितेश ये चंड भी अपने आप एहतियासिक हो जाता है तीसरी बार पदबार गरहन करते हुए अब उनका एक्षिन मोड जो है वो साफत तोर पर नजर आना शिरू हो जाएगा यहां बिल्कुल तीसरी बार लगातार प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी ने करेभार समभाला है और अब इससे पोड़ी दिर पहले ही उन्होंने प्रदानमंत्री करयाला जाकर के अपना अपद सम्हाल लिया है तो कैबिनेट का जो सल गठन हुआ मोधी मंदल का सल शपत गरान हुआ जिसमें प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी को लेकर 72 मंद्री ने करेभार सम्हाल लिया है और एक बार फिर से जैसे परंपरा के मताबिक हमेशा होता है नरेंद्र मोधी कभी रुकते नहीं है अपने काम में लगे रहते हैं तो प्रदानमंत्री फ़त की शपत लेने के अगले ही जिन उन्होंने अपना करेभार समाला है किसान निधी की फाइल पर हस्ताक्षर किया जाने की बात कही जा रही है कि जो पहला उनकी तरफ से कारे किया गया जो बड़ा फैसला और उस फैसले में किसान निधी की जो फाइल थी उस पर उनकी तरफ से हस्ताक्षर किया जा रहा है यानि कि जो हमेशा से उनकी priority list में हमेशा से किसान, गरीब, युवा, महिलाएं जो रही हैं उनकी शुरुवात एक बार फिर से उसी की तस्वीर नज़र आती है जहां बिलकुल उनके priority list में तो किसान, महिला, युवा, गरीब हमेशा से रहते हैं सबसे पहले और आज तीसरी बार जब उन्होंने शपत ग्राण किया उसके बाद अगले दिन जब कारेभार समाला तो सबसे पहला जो फैसला रहा वो किसान समान निरी जो है उसकी रासी को जारी करने का फैसला किया गया है तो निश्यत रूप से ये 17 किस्त है उसको जारी करने का फैसला हुआ है तो निश्यत रूप से बड़ा कदम है और पहला कदम है तीसरे बार के कारेकाल में तो ये दिखाता है किस तरह से नरेंदर मुदी के प्रास्मित्ता में किसान सबसे उपर है और यही एक संदेश दिने की इसमें कोशिश विकी गई है